पिछले हफ्ते से बहुत सारी जगह पे लगातार बारिश हो रही है। हमारे यहाँ पे भी दोस्तों बहुत ज़्यादा बारिश है, जिस वजह से हमारे जो पौधे हैं वो सभी ग्रीन तो हो रहे हैं, पर कुछ पौधों में ज़्यादा पानी भरने की वजह से बहुत सारी समस्या भी आती है। आप क्या चीज़ें बारिश में करें अपने पौधों में जिसके साथ आपके जो सभी प्लांट्स हैं वो हेल्दी रहेंगे, सेफ़ रहेंगे, कोई भी पौधा आपका ख़राब नहीं होगा, तो इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हो जो सूखे फूल होते हैं, जैसे ये मेरे पास जीनिया के बहुत सारे पौधे लगा रखे हैं जिनके अभी फूल धीरे धीरे से सूख रहे हैं। जब दोस्तों इनमें बारिश का पानी फिल हो जाता है, भर जाता है, इसके बीच में फंगस लग जाती है। जो हमारा पौधे का फूल रहता है सूखा हुआ बिल्कुल काला पड़ जाता है। अगर ये दोस्तों जो फूल है गलती से भी दूसरे पौधे में चला गया, जो उसकी जड़ों के आसपास रह गया, तो ये हमारे पौधे को बिल्कुल ख़राब कर सकता है, उसमें रोटिंग आ सकती है, जिस वजह से आपका पूरा पौधा ख़राब हो जाता है। इसको साथ के साथ निकालते रहें जिसके साथ हमारे दूसरे पौधे में फंगस ना जाए। और ये जीनिया के सभी मैंने जो सूखे फूल हैं निकाल दिए थे, और बीच में चंपा के फूल हैं जो खिल रहे थे या अडेनियम के भी फूल हैं, उनमें पानी भरने की वजह से वो ख़राब हो गए थे बिल्कुल। बारिश के मौसम में दोस्तों ये सभी चीज़ें नॉर्मल रहती हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपके ही पौधे में हो रही हैं, ये हमारे पौधे में किसी के पास भी है, नर्सरीज में भी ये सभी समस्या आती है। तो इनको साथ के साथ निकालते रहें। जैसे हमारे पास तो कम पौधे हैं, हम ये काम कर सकते हैं, तो सूखे फूल बिल्कुल भी ना रहने दें जो हमारे पौधे को ख़राब कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास बहुत सारे जीनिया के पौधे हैं, सबसे ज़्यादा सूखे हुए फूल भी इन्हों में हैं, पर मैंने टाइम टू टाइम निकाले हैं, जिस वजह से मेरा कोई भी पौधा ऐसा नहीं गया है अभी तक जिनमें अभी रॉटिंग की समस्या आई हो। दूसरा दोस्तों हमारा सबसे बड़ा ये कारण रहता है पौधों का ख़राब होने का कि उसमें पानी बहुत लंबे समय के लिए रुका रहता है। जैसे ये मेरे पास तो खाली गमला है, इसके नीचे से ड्रेनेज होल है, बिल्कुल ब्लॉक है। तो आप किसी भी स्टिक के सहायता से क्या कर सकते हैं, नीचे से जो ड्रेनेज होल है उनको सही करें, और साथ में अगर आपके पौधे में फिर भी पानी रुका रहता है तो आप सुराख कर दें छोटे-छोटे बीच में आसपास जो आपके गमले के। जैसे मेरे पास ये सदाबहार का पौधा है, इसमें तो वैसे पानी अच्छे तरीके से जाता है, पर फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ऐसे आप होल कर देंगे, इसके साथ जो भी एक्स्ट्रा पानी है उसको आसानी रहेगी ज़्यादा जल्दी से नीचे ड्रेनेज होल के दोबारा से जाने की। जैसे आप ये मेरे पास एडेनियम के पौधे देख सकते हो, इसमें मुझे सबसे ज़्यादा डर था कि पानी ना रुका रहे, पर फिर भी मिट्टी है और नीचे से ड्रेनेज होल सभी अच्छे हैं तो इनका जो पानी है साथ के साथ चला जाता है। पर फिर भी मैं इनमें ये जो छोटे-छोटे सुराख कर रहा हूँ जिसके साथ जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो मॉइस्चर है वो साथ के साथ निकलता रहे, और जो भी हमने पौधे लगाए हैं उनका कोई भी ऐसा प्लांट ना जाए जिसमें रोटिंग आनी शुरू हो जाए, क्योंकि ये बहुत मेहनत से पौधे लगाए जाते हैं और बारिश में अगर ये ख़राब हो जाते हैं तो इनको रिकवर करना बहुत मुश्किल होता है। ये दोस्तों हमारे पास है तीसरा पॉइंट जो है, अगर आपके यहाँ पे सभी पौधे रखे हुए हैं तो ये जाहिर सी बात है कि उसमें घास फूस बहुत ज़्यादा उगरा होगा।
अभी क्या है कि मिट्टी में पानी बहुत ज़्यादा जमा है, जिस वजह से मिट्टी बहुत सॉफ्ट है, तो उसमें आप आसानी से जो, जो घास फूस रहता है, वीड्स रहते हैं, जड़ों से निकाल सकते हैं। ये समस्या बहुत ज़्यादा रहती है कि हम जो घास फूस है उनको निकाल तो देते हैं, पर काफ़ी बार वो जड़ों के साथ बाहर नहीं आते हैं, जिस वजह से दोबारा से ग्रो हो जाते हैं। पाँच दिन में दोबारा से आपका गमला पूरी तरह से भर जाता है। पर अभी जैसे इनकी जड़ें आसानी से बाहर आ रही हैं तो आप भी घास फूस निकाल दें जो भी अगर आपके पौधे में आसपास लगा हुआ है, क्योंकि इस वजह से काफ़ी बार हमारे जो पौधे अच्छे तरीके से ग्रो नहीं कर पाते हैं। जो भी हमारे पौधे का न्यूट्रिशन रहता है वो ये सभी जो पौधे रहते हैं ये खींच लेते हैं अपनी तरफ, और जो हमारा बीच वाला पौधा है वो बिल्कुल भी ग्रो नहीं कर पाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं सिर्फ थोड़ा सा ही फोर्स लगा रहा हूँ, साथ के साथ जो जड़ों के साथ जो भी हमारे यहाँ पे वीड्स वगैरह हैं वो बाहर आ रहे हैं। ऐसे ही मैंने ये मिर्ची के पौधे लगा रखे हैं जो अभी बहुत छोटे हैं फ़िलहाल, पर घास फूस बहुत ज़्यादा ग्रो हो रखा है, जिस वजह से इनकी ग्रोथ रुक रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने क्या किया है, जो मेरे रेन नीली है इसमें बहुत ज़्यादा जल्दी से जो घास वगैरह उग रही थी, अभी मैंने इसके ऊपर जो मल्चिंग करी है, चावल के छिलके लगाए हैं, कई गुना इसमें फ़र्क पड़ा है, कई हद तक मुझे अभी दिख रहा है कि जो ग्रोथ है, जो वीड्स की ग्रोथ रहती है वो कम हो गई है। तो आप मल्चिंग भी कर सकते हैं, इसके साथ भी बहुत धीरे धीरे से जो ग्रोथ रहती है, घास फूस तो फिर भी उगता है पर उनको आप निकाल सकते हैं आसानी से, वो जल्दी से बड़े नहीं होते और हमारा जो न्यूट्रिशन वगैरह हम पौधे को देते हैं, पानी वगैरह अच्छे तरीके से हमारे मेन प्लांट को जाता है। और एक दोस्तों और चीज़ आती है काफ़ी बार प्रॉब्लम कि हम गुड़हल के पौधे में देखते हैं, सदाबहार के पौधे में देखते हैं, एकदम से हमारे जो पौधे हैं सूखना शुरू कर देते हैं या फिर उनके जो पत्ते हैं मुरझाना शुरू हो जाते हैं। सबसे ज़्यादा मुझे क्वेश्चन भी आते हैं, जैसे हमारे जो सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने विंका के पौधे लगा रखे हैं, तो उनके विंका के जो पौधे हैं ज़्यादातर मरते ही जो Rainy Season में आके हैं, क्योंकि इनमें फंगस बहुत ज़्यादा जल्दी से लगती है। तो इस चीज़ में सबसे बेस्ट यही रहेगा कि आप फंगीसाइड हैं पंद्रह दिनों में एक बार अपने पौधे पे ज़रूर इस्तेमाल करें, चाहे आपके यहाँ पे बारिश आती है चाहे नहीं आती है, चाहे ज़्यादा बारिश होती है चाहे कम बारिश होती है, उसके साथ हमारे पौधे में ये रहेगा कि इसमें फंगस नहीं लगेगी। जो भी फंगस इसमें शुरू होगी फंगीसाइड के साथ वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो आप इसका स्प्रे करते रहें या फिर आप ऐसे पानी में दो ग्राम एक लीटर पानी में ले लीजिए जो फंगीसाइड पाउडर है, अपने पौधों के आसपास मिट्टी में डाल सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास ये जो विंका के कुछ जो नीचे से नए पौधे निकल रहे हैं, जो पौध है वो भी तैयार हो रही है, तो इसमें भी मैंने डाला हुआ है। तो आप खुद देख सकते हो मेरे पौधे बहुत अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं, एक भी पौधे में फंगस नहीं आई है, क्योंकि फंगीसाइड स्प्रे करने की वजह से पौधा अच्छे तरीके से अभी तक ग्रो कर रहा है। इसके साथ ही बहुत बार गुलाब में भी देखा जाता है कि जब बारिश आती है तो इसमें जो कर्लिंग की प्रॉब्लम आ जाती है, इसके पत्ते सिकुड़ने लगते हैं। तो यही है कि फंगीसाइड और साथ में इंसेक्टिसाइड आप नॉर्मल ले लीजिए या नीम ऑयल का स्प्रे कीजिए, जिसके साथ पौधे में फंगस और इंसेक्ट वगैरह नहीं आएंगे और गुलाब का पौधा भी अब आपका अच्छे तरीके से ग्रो करता रहेगा।
हमारा दोस्तों जो अगला पॉइंट है वो है कटिंग्स के लिए। अगर आपके पास पौधे हैं जिनकी आप कटिंग प्रोपेगेट करना चाहते हो तो अभी सबसे बढ़िया जो टाइम चल रहा है, जो साल में एक बार आता है, जो है मानसून का समय। इसमें दोस्तों आप कोई भी कटिंग लगाएंगे आपको बहुत बढ़िया सक्सेस रेट मिलेगा। जैसे आप देख सकते हो मैंने ये स्केफलेरा की कटिंग लगाई थी, ये ये हमारे पास गेंदे के पौधे हैं, मैं इनकी भी कटिंग अभी लगाने जा रहा हूँ। तो इनमें बहुत सारे पौधे हैं जिनको आप प्रोपेगेट इसी महीने करेंगे तो बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ये जो मेरा प्लांट है मेरीगोल्ड के, ये खुद के खुद उगा है जो सर्दी के बीज है वहाँ से, और हम इनको अभी कटिंग के द्वारा नए पौधे बनाएंगे। तो आप अभी भी कोई भी प्लांट लगा सकते हैं अगर आपके पास कोई भी पौधा है जिसको आप प्रोपेगेट करना चाहें। जो बारिश का मौसम रहता है उसमें ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा हाई रहती है, मॉइस्चर भी होता है, जो सभी चीज़ें कटिंग को ग्रो करने के लिए चाहिए रहती हैं। और हमारा दोस्तों जो अगला पॉइंट है वो है रिपोर्टिंग के लिए। अगर आपके पास कुछ ऐसे पौधे हैं जो आपने लिए रखे हैं, जैसे मई में या फिर जून में आपने लिए थे और सही समय का आप इंतज़ार कर रहे थे कि कब उनको रिपोर्ट किया जाए, तो अभी बहुत सही समय है। इसमें अगर आप कोई भी पौधा रिपोर्ट करोगे तो वो बहुत आसानी से टिक जाएगा। हमारे यहाँ पे भी जो फलों वाले पौधे हैं जो ज़मीन में लगाए जाते हैं, जो मानसून सीज़न में ही ज़्यादातर लगाए जाते हैं, जिसके साथ उनकी जो जड़ें हैं सेट रह जाती हैं और साथ में हमारे जो पौधे हैं कोई भी ख़राब नहीं जाते हैं। अगर आप वही पौधे मई जून में लगाने जाएंगे तो काफ़ी बार हमारे पौधे हैं ग्रो नहीं कर पाते, उनकी ग्रोथ है एक ही जगह पे रुकी रहती है और साथ में जो पौधा है सूखना शुरू कर देता है। पर इस बीच में ये वाला जो टाइम है इसमें बिल्कुल भी ये प्रॉब्लम आपके पौधों में नहीं आएगी। ये जो मैंने रेनी लिली के जो बल्ब हैं अलग-अलग किए थे, इसी वीडियो को मैंने अपलोड भी किया है, आप जाके चेक कर सकते हो। अभी आप खुद देख सकते हो केवल 3 से 4 दिनों में इसके ऊपर फूल भी आने शुरू हो गए हैं। तो ये बारिश का जो मौसम है इसमें आप कुछ पौधे बाहर से लेकर भी आ सकते हैं, अगर आप उनको लेकर आना चाहें तो बहुत बढ़िया तरीके से ग्रोथ करते रहेंगे। तो आप ये सभी चीज़ें कीजिए जो मैंने आपको बताई हैं। इसके अलावा जो भी और रहेंगी तो मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा और कमेंट में बताइएगा ज़रूर आपके जो पौधे हैं कैसे ग्रो कर रहे हैं। और अभी जाके बहुत ज़्यादा राहत मिली है, सबसे बढ़िया चीज़ है, बहुत गर्मी थी इस बार, जिस वजह से हमारे सभी पौधे दोबारा से अभी ग्रो करना शुरू कर गए हैं, जैसे आप ये मेरे पौधे देख सकते हो। तो यही थी दोस्तों वीडियो, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जो भी मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं उनको फॉलो ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कौन से पौधे आपको सबसे बढ़िया लगते हैं हमारे गार्डन में और जिसके बारे में आपको जानकारी चाहिए तो मैं उसके बारे में वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा और साथ के साथ रिप्लाई देने की भी कोशिश करूंगा। Thank you for watching.